How to fix YouTube app can't connect to internet problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, अगर आपका जो एप्लीकेशन है यूट्यूब का वो इंटरनेट के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। अगर आपको भी जानना है वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा ज़रूर देख लेना, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा अगर आप वीडियो को अंत तक देखते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बहुत सारा सॉल्यूशंस बता दूंगा ट्रबल शूट का प्रोसेस के बारे में, ठीक है। उसी के रिगार्डिंग पर मैं आपको कुछ सॉल्यूशन दूंगा, अगर आप उसको फॉलो करते हैं <clears throat> तो आपका जो यूट्यूब है वो आपके इंटरनेट पर काम कर जाएगा, प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, आप दोस्तों यहाँ पे अपना इंटरनेट को फिक्स करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अगर आपके इंटरनेट प्रॉब्लम कर रहा है तो दोस्तों आपको इंटरनेट का सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन मान लीजिए आपका जो इंटरनेट है वो काफ़ी अच्छे से मोबाइल पे चल रहा है, फिर भी सिर्फ यूट्यूब ऐप पे ही काम नहीं कर रहा है, तो उसका सॉल्यूशन मैं आपको इसी वीडियो पर देने वाला हूँ, ठीक है। तो दोनों का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम इंटरनेट को कैसे फिक्स करते हैं वो देखते हैं। तो dual SIM and mobile network पर जाके अपना सिम को सेलेक्ट करें और यहाँ पे आप नेटवर्क मोड जो है उसको ओपन करके नेटवर्क को स्विच कीजिए, ठीक है। नेटवर्क को स्विच कीजिए बिटवीन फोर जी और थ्री जी के बीच में। इससे क्या होगा दोस्तों, नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा। अगर नेटवर्क रिफ्रेश होते हैं तो आपको नेटवर्क वापस मिल जाएगा, ठीक है। तो कई जगह पर थ्री जी अच्छे से काम करते हैं, कई जगह पर फोर जी। तो नेटवर्क को ऐसा रिफ्रेश करके देखिए, सारी सारी नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर दीजिए। उसके लिए आपको सिस्टम मैनेजमेंट पर जाना है, रीसेट बैकअप एंड रीसेट पर आपको जाके रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करना है, अपना सिम सेलेक्ट करना है, सिम वन सिम टू जो भी है, रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके आपको मोबाइल का पासवर्ड भर देना है। उसके बाद लास्ट में आपको यहाँ पे क्लिक करना है नीचे रीसेट सेटिंग पर। अगर आपको ये सेटिंग ढूंढने में दिक्कत हो रहा है तो आप दोस्तों जाइए अपने सर्च सेटिंग के ऊपर में और क्लिक कीजिए रीसेट करके। आई मीन आपको टाइप करना है रीसेट और आपको मिल जाएगा सेटिंग, जाके रीसेट करवा लीजिए। उसके बाद दोस्तों आप ट्राई करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो यूट्यूब के जो ऐप है उसको अपडेट करके देखिए, ठीक है। यूट्यूब का जो ऐप है उसको अपडेट करके देखिए, अपडेट कर दिया है फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर आपको अलग से सॉल्यूशन करना होगा। लेकिन मान लीजिए अपडेट के बाद, अपडेट के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो आपका काम बन चुका है, ठीक है। लेकिन मान लीजिए अपडेट के बाद फिक्स नहीं होते तो आपको जाना होगा सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन करके एप्लीकेशन एंड परमिशन पर जाना है और ऐप मैनेजर को ओपन करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप मैनेजर, मैनेज ऐप या फिर इंस्टॉल ऐप।
तो उसमें आपको जाना है और जाके स्क्रॉल डाउन कर लेना है और जाते जाते दोस्तों आपको यूट्यूब जो है उसको ओपन करना है। उसके बाद फोर्स स्टॉप करके ओके करें, इंटरनल स्टोरेज पर जाए, क्लियर डेटा करके ओके कर दीजिए। क्लियर डेटा वगैरह करने के बाद दोस्तों परमिशन सेटिंग पर जाके सारे परमिशंस अलाउ कर दीजिए और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको रिस्ट्रिक्ट डेटा का uses I mean restrict data uses का ऑप्शन भी मिल जाएगा, ठीक है। तो रेडमी का फ़ोन या फिर दूसरे सैमसंग का फ़ोन पे होते हैं, लेकिन वीवो का फ़ोन पे ये आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको शो करके बता देता हूँ किस चीज़ का बारे में बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए डेटा यूजेस, ठीक है, इस तरह का ऑप्शन मिल जाता है यूट्यूब के अंदर पे। तो डेटा यूजेस दोस्तों आपका डेटा नेटवर्क और वाईफाई कनेक्शन ये दोनों ऑन होना चाहिए आपके यूट्यूब का, ठीक है। तो अगर ये ऑन रहेगा तभी आपका जो ऐप है उसमें नेटवर्क कनेक्शन पास होगा और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस ये सॉल्यूशन करके देखिए और आपका प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। लेकिन मान लीजिए बाय एनी चांस आपने ऐप अपडेट करके देख लिया, नेटवर्क कनेक्शन फिक्स किया और क्लियर डेटा भी करके देख लिया, फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, तो आप दोस्तों जाइएगा अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पे, यूट्यूब को अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल करके देखिए, साथ ही साथ डिवाइस के सॉफ्टवेयर को अपडेट भी कर दीजिए। एक साथ आपका जो सब आ, स, सारे जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर यहाँ पर अपडेट होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप यूट्यूब को री इंस्टॉल कर लीजिए और आप चला के देखिए आपका यूट्यूब जो है डेटा कनेक्शन पर कनेक्ट हो जाएगा और चल जाएगा इंटरनेट पे और इसी तरह से आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। इसके रिलेटेड पर अगर आपको कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप हमें comment सेक्शन पर comment करके बता सकते हैं या तो फिर Twitter पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतने। Thanks for watching.